मान्य अद्यक्षा महोदया आज मैं सदन को एक कहानी सुनाना चाहता हूँ कहानी का शीर्शक है चौथी पास राजा आपने बच्चपन में राजा रानी की बहुत कहानिया सुनी होंगे मेरी कहानी में रानी नहीं है बस राजा है ये एक ऐसे राजा की कहानी है अद्यक्षा महोदया जो अनपड था चौथी पास था बेहद अहंकारी था बहुत अहंकार था बहुत ज़ादा और पैसे की इतनी हवस थी इतना भरष्टाचारी था इतना भरष्टाचारी राजा था ये एक महान देश की कहानी है एक बहुत महान देश था कई हजार साल पुराना देश उस देश में एक गाउं में एक बहुत गरीब परिवार में एक बच्चे का जनम हुआ जब बच्चे का जनम हुआ तो जोच्छी ने कहा गाव में जोच्छी होते हैं आते हैं वो पत्री बनाते हैं जोच्छी ने कहा माई तेरा लड़का बड़ा होके बहुत बड़ा सम्राट बनेगा माई को यकीन नहीं हुआ मेरा इतने गरीब हूँ मैं कहां से मेरा बेटा सम्राट बनेगा तो उसने का नहीं तेरे बेटे के ग्रह बताते हैं तेरा बेटा बहुत बड़ा समराट बनेगा बेटा धीरी धीरे बड़ा होने लगा स्कूल गाउं का स्कूल था स्कूल जाता था उसका पढ़ने वढ़ने में मन नहीं लगता था तो चौथी के बाद उसने किसी तरह से चौथी करी, चौथी के बाद उसने स्कूल छोड़ दिया गाउं के पास एक रेलवे स्टेशन था तो घर का खर्चा चलाने के लिए वो लड़कावा स्टेशन पर चाय बेचता था लड़के को भाशन देने का बड़ा शौक था सारे गाउं के लड़कों को इकठा कर लेता आसपास के गाउं के भी इकठा कर लेता सामने वो खाट डाल लेता उस पर चड़ जाता और भाशन देता धीरे धीरे आसपास के गाउं के लड़के भी कठ्थे हो गए जिस में जिस भी चीज में भाशन देता है, एक बार शुरूव हो जाता तो बंदी नी होता अब जोच्छी ने कहा था लड़का बड़ा हुआ बड़ा होके एक दिन उस महान देश का वो राजा बन गया पूरे देश में उसका नाम हो गया चौथी पास राजा लोग उसको चौथी पास राजा कहते थे अब उसे आता जाता कुछ था नी, पढ़ा लिखा था नी अफसर आते कुछ-कुछ अंगरेजी में चपर-चपर करते उसको समझ नहीं आता अफसर जो मर्जी उससे साइन करा के ले जाते जो मरजी उससे साइन कराके लिए अब वो कुछ पूछे अफसरों से तो उसे भी शरम आती थी कि मैं ये मैं पूछूंगा तो उनको लगेगा अनपड़ आदमी है पता चल जाएगा तो उसके भी दिल में ये रहता था यार मैं पूछूं ना पूछूं किस चीज पर उसने चौथी पास राजा ने साइन कर दिये फिर धीर है राजा को ये बुरा लगने लगा यार ये मिर को चौथी पास चौथी पास कहते हैं तो उसने एक फर्जी डिग्री बन वाली कहीं से फर्जी डिग्री बना के ले आया M.A. की बुला मैं M.A. हूँ तो लोगों को लगा यार यह यह तो ठीक नहीं है यह तो फर्जी डिग्री हम बना के ले आया हमार हराजा तो लोगों ने RTI डाली जो RTI डालता उस पे 25 जार उपे जुर्माना आपके नेता की बात नहीं कर रहा आप लोग भी हस सकते हो तो जो RTI डाले उसको 25 जार उपे का जुर्माना जो RTI डाले उसको 25 जार उपे का जुर्माना एक दिन कुछ लोग गए चौथी पास राजा के पास बोले जी एक बड़ा धासू आइडिया लेके आया है बोले बताओ बोले जी नोट बंदी कर दो रष्टाचार खतम हो जाएगा देश से तो उसने कुछ पूछा उसे कुछ समझ नहीं आया राजा को क्या कह रहे हैं क्या नहीं पर उसे लगा यार कुछ धासू आइडिया होगा उसने एक दिन रात को आठ वजे टीवी चैनल पे जाके नोट बंदी कर दी वहला सारे नोट बंद पूरे धेश में हाहा कार मच गया तडप गए लोग धंदे बंद हो गए दुकाने बंद हो गई लोग बेरोजगार हो गए बुरा हाल हो गया पूरे दे लंबी लंबी लाइने लग गई पूरे देश के अंदर लोगोंने जाके उसको गाए जी नोट बंदी कर दो आतंकवाद खतम हो जाएगा ना आतंकवाद खतम हुआ ना भष्टाचार खतम हुआ देश बरबाद हो गया वो महान देश जिसका वो राजा बनाता वो देश 10 साल 15 साल 20 साल पीछे चला गया उस नोट बंदे से उस चौथी पास राजा की वज़ा से एक दिन कुछ लोग गए उस राजा के पास बोले जी खेती खूब बड़ी हो जाएगी एक किसानों के कानून पास कर दो अब उसको कुछ हकल नहीं थी राजा को अनपड राजा था उसने साइन कर दिये तीन काले कानून पास हो गए किसानों के पूरे देश के किसान सडकों पर जगए-जगए मोर्चे साडे साथ सो किसानों थी मौत हो गई एक साल के अंदर अन्ठ पंत में राजा को वो कानून वापस देने पड़े दीरे दीरे देश की समस्याएं बढ़ती गई बढ़ती गई बढ़ती गई क्योंकि राजा एरे गेरे इससे पहले एक और राजा आया था मुहम्मद बीन तुगलक वो भी ऐसी करता था कभी उसने देश की राज़ानी बदल दी कभी बोला मैं चमड़े के सिक्के बनाऊंगा उसी तरह से ये था अनपड़ राजा कुछ भी कुछ भी कर देता था अब राजा को एक दिन लगायार मैं तो राजा बन गया पता नहीं कितने दिन रहूंगा तो उसके गरीबी में जो जीवन उसने जीया था उसे लगाया और पैसे तो कमाने चाहिए पैसे कैसे कमाऊंगा तो जनता आप में छवी खराब होगी तो उसने अपने एक दोस्त को बुलाया और उस दोस्त को बोला कि ऐसा करते हैं कि मैं तो राजा हूँ सारे सरकारी ठेके तेरको दिलाओंगा सारी कंपनिया तेरको दिलाओंगा सरकारी पैसा तेरको दिलाओंगा नाम तेरा पैसा मेरा तेरको पूरे उस पे दस परसेंट कमिशन तेरको मिलेगा सारा पैसा मेरा दोस्त मान गया, दोस्त को क्या था, फ्री में पैसा मिल दा था, दोस्त मान गया, उसके बाद दोनों ने मिलके जो देश को लूटा, जो देश को लूटा, जो देश को लूटा, सबसे पहले वो दोस्त आया, बोला सर, सबसे पहले बैंकों को लूटते हैं, बोला वो कैसे या को बुलाओ, उसको बोलो कि वो मेरे को लोन देगा, तो बोला लोन देगा, तो वापस कौन करेगा, वापस थोड़ी करना है, आप राजा हो, वापस भूपस नहीं करना, लोन दिला दो बस, तो राजा ने एक बैंक के चेर्मेन को बुलाया, बोला इसको लोन दे, तो वो चे चिरमिन चुना जो की सरासर वर्ष्टाचारी जसके उपर 10 फाइलेंगे उभी जिसके उपर 10 केज चल रहे हैं उसको बुला है देख तब इसको घेरर मना रहा है जो दू कजेजीए तो एक तू 10,000 क्रोड रुपए दे दे इसको चौथी पास राजा ने और उसके दोस्त ने मिलके 2.5 लाग करोड रुपए बैंकों से लूट लिये अब बैंकों से पैसा लूटने के बाद उन्होंने देश को खरीदना चालू किया सबसे पहले उन्होंने देश के एरपोर्ट खरीदे पहले 6 एरपोर्ट खरीदे बेज के जो लोगों की कंपनिया थी प्राइवेट लोगों की कंपनिया या बंदूक रख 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 के उनकी कंपनिया चीन ली राजा ने और उसके दोस्त ने हा हा कार मच गया पूरे देश के अंदर इतनी महंगाई हो गई इतनी महंगाई हो गई पूरे देश में पहले गैस चार सो रुपए सिलेंडर होती थी चौती पास राजा के आने के बाद 1100 रुपए सिलेंडर हो गई पहले पेट्रोल 71 रुपए होता था 97 रुपए हो गया पहले डीजल 57 रुपए होता था 90 रुपए लिटर हो गया जब पेट्रोल के दाम बढ़ गए डीजल के दाम बढ़ गए तो सारी चीजों के दाम बढ़ गए देश के अंदर हाहा कार मच गया सब चीजों पर इसने और इसके दोस्त ने कब जाए दूद पहले 46 रुपे होता था 66 रुपे लीटर हो गया बच्चों को माएं दूद पिलाने लाएक ने बची घरों के अंदर छोटे छोटे बच्चों के दूद छीन लिये इसने राजा ने सरसों का तेल 90 रुपे लीटर होता था दोसो 14 रुपे हो बताओ धीरे धीरे पूरे देश में हाहा कार मिच गया लोग अब राजा के खिलाफ वाज उठाने लगे लोग उसके खिलाफ बोलने लगे तो राजा ने कह दिया जो मेरे खिलाफ बोलेगा पकड़ के जेल में डाले एक के बाद एक एक के बाद एक राजा ने लोगों को पकड़ पकड़ के जेल में डालने शुरू कर दिया किसी ने राजा का काटून बनानी है उसको भी जेल में डाल दिया किसी ने राजा का नाम गलत ले दिया उसको भी जेल में डाल दिया किसी टीवी चैनल वाले ने राजा के खिलाफ लिख दिया, उसको भी पकड़ के जेल में डाल दिया, किसी जज ने राजा के खिलाफ को यॉर्डर कर दिया, उसको भी पकड़ के जेल में डाल दिया, ना जजजों को छोड़ा, ना पत्रकारों को छोड़ा, ना मीडिया को छो उसी देश के अंदर एक छोटा सा राज्य था, वो सराज्य का एक मुख्यमंत्री था, उनके चेहरे पर भी स्माइल आ गई, उनके चेहरे पर भी उमीद की किरंच आ गई, वो मुख्यमंत्री अपने लोगों का खूब ख्याल रखता था, वो मुख्यमंत्री कटर इमानदार था, वो मुख्यमंत्री कटर देश भक्त था, वो मुख्यमंत्री पढ़ा लिखा था, उस मुख्य मंत्री ने अपने लोगों को महिंगाई से छुटकारा दिलाने के लिए बिजली मुफ्त कर दी भाई साब उसके बाद तो चौथी पास राजा पावल हो गया उसने बुला के जो हड़काया उस मुख्य मंत्री को कि तेरी हिम्मत कैसे हुई उसे लगा राजा ने तो सारी बिजली कमपनियों पर तब्जा कर रखा था उसे लगा अगर ये बिजली मुफ्त करने लग जया तो बाकी देश में तो मेरा बेड़ा घर्ट मेरी बिजली कमपनिया लुट जाएंगी ऐसे कैसे चलेगा उसने उसको का खबरदार तुने बिजली मुफ्त के मुख्यमंतरी नहीं माना दीरे दीरे उस मुख्यमंतरी ने अपने गरीबों के स्कूल ठीक करने चालू कर दिये तो राजा ने उसको बूला कि और रहाऄ रखाया राजा बोला ये क्या कर रहा है तो स्कूलों के बच्चों को बढ़ाता है तो स्कूल खोल रहा है ये बंद कर ये सर ये नहीं चलेगा उनंहीं माना मुख्यमंतरी ने सब के ईलाज मुफ्त कर दिया सबके लिए शानदार महला क्लीनिक खोल दिये विलाज मुट कर दिया राजा तो बिलकुली पागल हो गया धीरे धीरे जंदा को पता चला कि राजा कैसा है एक दिन लोगों ने उस राजा को खाड़ के फेंक दिया और लोगों ने एक किसी इमांदार और देश भगत आदमी को महां बिठा दिया और उसके बाद देश से महंगाई खतम हुई और देश रात दूदी चौगनी तरक्की करने लगा तो जैसे हम बचपन में सुना करते थे जैसे moral of the story का मतलब भई इस कहानी में क्या प्रेरना मिलती है इस कहानी से ये प्रेरना मिलती है कि अगर आपके देश में महंगाई है, आपके देश में समस्याई है आपके देश में सब कुछ गड़बड चल रहा है तो सबसे पहले जाँच परक के देखो आपका राजा अनपड़ तो नहीं है अगर आपके देश में सब गड़वड चल रहा है बेरोजगारी है बहुत सारी समस्या है ज़र आप देखो राजा आपके राजा को कोई दोस्त तो नहीं है अगर है तो सबसे पहले अपने राजा को उखाड़ के फेको नहीं तो आपकी समस्याओं का कोई समधान नी होगा आपकी समस्याओं का कोई समधान नी होगा वो पड़ा करते थे अंधेर नगरी चौपट राजा सवासेर बाजी सवाजेर खाजा बाग बोट युक्रिया